बिहार चुनाव की तारीखों का ऐलान होते ही सभी राजनीतिक पार्टियों ने कमर कस लिया है। बिहार में चुनाव एन डी ए बनाम महागठबंधन के बीच होने जा रहा है। झारखंड में महागठबंधन ने सीट शेयरिंग की समझदारी दिखाते हुए रघुवर दास को उखाड़ फेंका था। झारखंड महागठबंधन में शामिल राजनीतिक पार्टियों का दावा है बिहार में उनकी तैयारी अच्छी है और परिणाम भी बेहतर आएंगे।
कोरोना काल में अब अस्पताल जैसी व्यवस्था आपके घर पर। खास मेडिकल इक्विपमेंट की रेंटल सुविधा देते हैं हम। हम हैं Shri Balaji biomedicals, Peace Road behind B I T extension, Lalpur, Ranchi. Call nine two zero four eight double five eight double zero slash zero one slash zero two slash zero three slash zero four. Email S B B M one seven at the rate Gmail dot com.
महागठबंधन की प्रमुख पार्टी कांग्रेस से बिहार चुनाव की तैयारियों की बाबत पूछा गया तो झारखंड कांग्रेस के प्रवक्ता ने कहा कि कांग्रेस पहले से ही चुनावी तैयारी में जुटी हुई है। दो तीन दिन में गठबंधन का खाका बनकर सामने आ जाएगा। राजेश ठाकुर ने कहा कि प्रत्याशियों का ऐलान जल्द ही कर दिया जाएगा।
देखिए, हम लोग पहले से गठबंधन की कवायद में जुटे हैं और पूरी गठबंधन की तैयारी कर ली गई है। बहुत जल्द आ, सारे गठबंधन के सीटों की घोषणा हो जाएगी और हम समझते हैं कि उम्मीदवारों की घोषणा में भी अब देर नहीं है। सब हम लोगों ने तैयारी कर रखी थी पहले से। देखिए, जब झारखंड का भी चुनाव हो रहा था तो उस समय भी लोग यही आकलन करते रहते थे, जबकि ये सवाल हमसे बार बार पूछा जाता है, जो भारतीय जनता पार्टी की और जदयू की वहाँ पर सरकार है, उनका गठबंधन अभी तक फाइनल नहीं हुआ है।
वहीं झारखंड में सरकार का नेतृत्व कर रही जे एम एम का कहना है कि वो पूरी तरह से महागठबंधन के साथ है। पार्टी ने तेजस्वी यादव को मुख्यमंत्री पद का दावेदार भी स्वीकार कर लिया है। जे एम एम प्रवक्ता मनोज सिन्हा ने कहा कि पार्टी की बिहार में बारह सीटों पर दावेदारी है, बाकी शेष नेतृत्व तय करेगा।
जे एम एम पूरी तरह से महागठबंधन के साथ है। तेजस्वी यादव जी हमारे वहाँ के चेहरे रहेंगे और जो रुझान है, जो वहाँ का फीडबैक है, बहुत बढ़िया मार्जिन से, बहुत प्रचंड बहुमत से महागठबंधन की सरकार बनेगी। झारखंड में जो परिणाम आए थे उसकी पुनरावृत्ति हम लोग बिहार में भी करेंगे।
जबकि महागठबंधन में शामिल तीसरा दल आर जे डी का झारखंड में भले ही ताकत कम हो, लेकिन बिहार में वो मुख्य विपक्षी दल है। आर जे डी झारखंड प्रदेश अध्यक्ष अभय सिंह ने कहा कि सदन में विपक्ष के नेता तेजस्वी यादव हैं और वही महागठबंधन के चेहरे हैं। उन्होंने दावा किया कि आर जे डी बिहार चुनाव में बेहतर करेगी।
महागठबंधन के नेता के रूप में नेता प्रतिपक्ष माननीय तेजस्वी जी अधिकृत किए गए हैं। जी। जिस तरह झारखंड में चुनाव हो रही थी और उस समय नेता प्रतिपक्ष हेमंत जी थे, इनको अधिकृत किया गया था कि कौन कितने सीट पर लड़ेगा, कहाँ कहाँ लड़ेगा।
तो ये तय करके अपना चुनाव लड़े, यहाँ सरकार बनी। उसी तरह बिहार में भी हमारे नेता प्रतिपक्ष के पास हेमंत जी जाएंगे, ऐसे राष्ट्रीय अध्यक्ष के पास गए थे और वहाँ नेता प्रतिपक्ष माननीय तेजस्वी जी के पास भी जाएंगे।
बिहार चुनाव की तारीखों का ऐलान होते ही पूरे देश की नजर बिहार पर टिक गई। बिहार चुनाव की राजनीतिक तपिश झारखंड में भी महसूस की जा रही है। महागठबंधन के नेताओं का दावा है कि तेजस्वी यादव छुपे रुस्तम निकलेंगे और बिहार के सत्ता पलटने में कामयाब होंगे। बहरहाल इतना आसान नहीं होने जा रहा है, क्योंकि नीतीश के साथ बीजेपी कैडर का बैकअप है जो उन्हें मजबूत बनाता है। Sabrang Samachar से चितरंजन की रिपोर्ट।
दमदार निर्माण का भरोसा लाल स्टील टी एम टी बार्स, हर निर्माण के लिए उपयुक्त लाल स्टील टी एम टी बार्स, रिश्ता मजबूती का।